हलो बच्चों कैसे है आप स्वागत आपका मेरे चैनल किट्स लर्निंग में आज मैं आपको डेज नेम लिखना और पढ़ना सिखाऊंगी डेज नेम मतलब क्या होते है सप्टा मतलब सप्टा में जो दिन होते हैं दिनों के नाथ तो स्टार्ट करते हैं स-U-N-D-A-Y संडे संडे मतलब रविवार M-O-N-D-A-Y मंडे मंडे मतलब सोमवार T-U-E-S-D-A-Y Tuesday मतलब मंगलवार W-E-D-N-E-S-D-A-Y Wednesday मतलब बुदिवार T-H-R-U-S-D-A-Y Thursday मतलब ब्रहस्पतिवार F-R-I-D-A-Y Friday मतलब शुकरवार S-A-T-U-R-D-A-Y Saturday मतलब शनीवार तो एक बर रिवाज कर लेते हैं और यह हमारे दिन एक जो हमारे सब्ता होता है उसमें हमारे साथ दिन होते है S-U-N-D-A-Y Sunday प्रविवार Monday सोमवार P-U-E-S-D-A-Y Tuesday मतलब मंगलवार W-E-D-N-E-S-D-A-Y Wednesday मतलब भुद्धवार T-H-R-U-S-D-A-Y Thursday मतलब ब्रस्पतिवार F-R-I-D-A-Y Friday मतलब शुकरवार S-A-T-U-R-B-A-Y Saturday Saturday मतलब शनिवार बच्चों जो हमारे सब्ता होते हैं उन में जो दिन होते हैं यह उनकी नाम है तो इससे आप भी लिखेगा और समझेगा और इस वीडियो का अपने फ्रेंड के साथ शेयर करके मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा तैंक यू